Hello what's up guys, my name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see how to display API data in React tabular format. जी हाँ गाइस, तो इसका क्या मतलब होता है? इसका सिंपल मतलब ये है कि आप देख सकते हो I have one API जो कि है जेसन प्लेस होल्डर का, एंड यहाँ पे आप देख सकते हो फॉरवर्ड स्लैश यूजर जब हम टाइप करते हैं then we will get the data of users जो कि डमी है। ठीक है, बहुत सारे डेटा हमें यहाँ पे मिल रहा है। तो अब मुझे क्या करना है, इसको मुझे React में टेबुलर फॉर्मेट में डिस्प्ले कराना है। तो वो हम कैसे कराएंगे, कुछ इस तरीके से कराएंगे। And let me tell you, आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आपको बहुत कुछ सीखने मिलने वाला है। आप देखोगे कि गाइस कैसे हम API का डेटा गेट करेंगे, you know using use effect, then use state की मदद से कैसे स्टेट मैनेजमेंट करेंगे, देन उसमें गाइस हम कैसे मैप मेथड की मदद से सिंपल एक लाइन का कोड लिखेंगे एंड ये ऑटोमेटिक सारा का सारा डेटा हमें मिल जाएगा। ऑलराइट गाइस, अब हम बिना किसी देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं चलता हूँ अपने WebStorm पे। ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हो कि मैं अपने WebStorm पे आ चुका हूँ एंड यहाँ पे गाइस मैं, मैं न्यू पे चलूंगा एंड मैं सिंपल एक न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक कर दूंगा। द मोमेंट मैं न्यू प्रोजेक्ट करता हूँ आप देख सकते हो गाइस ये इतना ज़्यादा ऑसम है कि मुझे कुछ नहीं करना है। मैं सिंपली वीट पे चलूँगा, ऑलरेडी सब कुछ है। ठीक है, जस्ट ये जो टेम्पलेट में मैं यहाँ पे React सिलेक्ट करूँगा एंड बूम गाइस, सी मैं खाली ये दिस विंडो पे कर रहा हूँ तो मैंने मतलब कुछ कमांड लिखने की नीड नहीं है। WebStorm में गाइस सो ऑटोमेटिक आपका सब कुछ हो जाता है। आप देख सकते हो बता रहा है install dependency run npm install. तो अब मुझे बता रहा है गाइस सीडी पहले उस फोल्डर पे जाओ, देन npm इंस्टॉल करो and then npm run and then dev. तो गाइस आप देख सकते हो कि मैं डायरेक्टली अगर यहाँ पे npm run install पे क्लिक कर दूंगा तो आप देख सकते हो कि मुझे कुछ भी नहीं करना है। WebStorm में guys it's super duper easy, just Vite select करो किस टेम्पलेट पे आप पे वर्क करना है एंड बताता है npm इंस्टॉल क्लिक कर दो एंड बूम गाइस हमारा React का टेम्पलेट बन के रेडी हो चुका है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो अनटाइटल अनटाइटल दिखाई देता है गाइस। इसको आप सिंपली राइट क्लिक करते हो, रिफ्रैक्टर एंड देन रीनेम में आप जा सकते हो, प्रोजेक्ट का नाम आप कर दीजिए गाइस React table. ठीक है, आप इस तरीके से React अंडरस्कोर टेबल कुछ भी कर सकते हो, मैंने कर दी एंड बूम गाइस सी मेरा काम हो गया, React table बन के रेडी। ठीक है, अब इतना ज़्यादा सिंपल है, मुझे simply app dot J S X file पे चलना है, इसको मुझे रन करना है, राइट। तो गाइस मैं चलूँगा यहाँ पे, आप देख सकते हो कि अभी ये जो पार्ट है टर्मिनल पे हम चलेंगे एंड यहाँ पे गाइस सिंपली मैं लिख दूंगा N P M run and then dev, N P M run and then dev. तो आप देख सकते हो कि मेरा ये जो वीट बेसिकली React का जो एप्लीकेशन इस पर वो रन करा, तो इस पर मैं क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हो गाइस मुझे आई मीन मेरा React का एप्लीकेशन मुझे मिल चुका है। इतना ज़्यादा सिंपल, एक लाइन का कोड नहीं लिखना पड़ा, बटन बटन पे क्लिक एंड इट्स रेडी. ठीक है, अब ये वाला जो पार्ट है app dot J S X file, ठीक है, इसको मैं कंप्लीटली डिलीट कर रहा हूँ, super duper easy. So guys यहाँ पे हम चलते हैं, आप देख सकते हो द मोमेंट मैं कॉन्स लिखता हूँ ऑटोमेटिक इस तरीके से सजेशन आता है जहाँ पे मैं ऐप लिख दूंगा एंड मेरा काम हो गया। अब इसी ऐप पे मैं आई I know आप लोग को बहुत कम दिख रहा है, थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। एंड ये वाला जो पार्ट है गाइस, ठीक है, मैं यहाँ पे दिखाना चाहूँगा कि इसको मैं साइड हटा देता हूँ बाय सिंपली इस तरीके से। ऑलराइट, ठीक है, मैं यहाँ पे चल रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा।
मुझे इसको रन करना है। So guys export and then default we have our app, perfect, ठीक है। यहाँ पे अभी कुछ मिलेगा नहीं हमें, so let's go with return and then guys इस तरीके से चलते हैं। एंड मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सिंपल एच वन वाला टैग एंड यहाँ पे मैं लिख देता हूँ React table. एंड आप देख सकते हो गाइस WebStorm में कितना ज़्यादा सिंपल है, खाली पी लिखो and then tab press automatic वो काम हो जाता है, ठीक है। एंड या and control alt and then L press करूंगा और ऑटोमेटिक आप देख सकते हो गाइस कितना प्रीटियर इसने बना दिया उसको, ठीक है। एंड वी ऑल नो कि ऑलरेडी रन करा, तो अब मैं अगर यहाँ पे लेके चलता हूँ तो गाइस आप देखो मुझे React table दिखाई दे रहा है, ठीक है। सो गाइस आपको WebStorm कैसा लगा था ना, कितना ज़्यादा ईजी एंड ऑसम, इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जरूर इसको एक बार चेकआउट कीजिएगा। ऑलराइट, एंड मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा, अब हमें यहाँ पे अपना काम करना है। सबसे पहले गाइस हमारा मेन मकसद क्या होगा कि ये जो API का डेटा है इसको मुझे गेट करना है, मुझे मेरे स्टेट वेरिएबल में इसको मुझे ऐड करना है, ठीक है। सबसे पहला काम मेरा वो है, तो वो हम कैसे कर सकते हैं, ठीक है। इसको एज इट इज़ रखता हूँ गाइस, हम थोड़ा सा यहाँ पे चलते हैं ऐप के अंदर। We need to go with use effect, we all know right, so let's go with use effect. And the moment मैंने लिखा बूम गाइस ऑटोमेटिक वो इंपोर्ट हो गया, सी, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, let's have a call back function इस तरीके से, एंड यहाँ पे एक एरे डिपेंडेंसी में रख देता हूँ, ठीक है। एंड देखो गाइस ये आपको बता भी रहा है ये इफेक्ट है, ये डिपेंडेंसी ऑटोमेटिक आ जाता है वहाँ पे। एंड यहाँ पे मैं fetch यूज़र करके एक फंक्शन को कॉल करना चाहूँगा, ठीक है। अभी फ़िलहाल हमारे पास यहाँ पे कुछ नहीं है, सो एकदम टॉप पे चलते let's grab that API URL जो भी है, ठीक है। एंड मैं दिखाना चाहूँगा वी हैव ये पेज को कॉपी करता हूँ, यहाँ पे मैं कर देता हूँ इस तरीके से पेस्ट, परफेक्ट। अब ये वाला जो API है इसको मैं कॉपी करूँगा, यहाँ पे मैं एज एन आर्गूमेंट उसको मैं इस तरीके से पास कर दूंगा। अब इस तरीके से ये जो फंक्शन मैंने यहाँ पे पास किया, अब मुझे इसको यहाँ पे डिफाइन करना पड़ेगा, right. So let's go with const, we have a fetch, आप देख सकते हो F E T C H fetch users, ठीक है। एंड ऑब्वियसली ये आपको मालूम है API का डेटा ना प्रॉमिस रिटर्न करता है, so to handle promises we will use async await and to try and catch basically कोई भी अगर हम एरर हो तो उसको हम गेट कर सकेंगे यहाँ पे। एंड मैंने आपको कल के दिन एक वीडियो बताया था, याद है, कि आप कंसोल डॉट लॉग आप यूज़ मत करो, आई मीन करो but debug like a pro. तो यहाँ पे मैंने आपको बताया, इस वीडियो को चेकआउट कीजिएगा, बिकॉज अब मैं आपको दिखाऊंगा डॉट, अगर मैं इस तरीके से लिखता हूँ एरर तो आप देख सकते हो गाइस कंसोल डॉट एरर का हमें पार्ट आ जाता है and control alt and then L automatic set हो जाता है। यहाँ पे गाइस जो भी एरर होगा आप वो पास कर दीजिए, सिंपल, ठीक है। सो कंसोल डॉट एरर हमने लिखा। अब यहाँ पे मुझे डेटा को गेट करना है, so we will go with fetch. आप एक्सियोस के साथ भी जा, जा सकते हो, ऑलरेडी इसके ऊपर मैंने वीडियो अपलोड किया, जरूर चेकआउट कीजिएगा। सो कॉन्स्ट जो भी मुझे रेस्पॉन्स मिला होगा वी नीड टू वेट, ठीक है। एंड हाँ एक चीज़, जब मैंने यहाँ पे आर्गूमेंट पास की तो ऑब्वियसली मुझे यहाँ पे एज अ पैरामीटर्स को गेट करना पड़ेगा, तो मैं सिंपल यूआरएल लिख देता हूँ सो fetch user नहीं fetch API लिखने की जरूरत नहीं पड़ती, सिर्फ fetch and then URL मैंने पास कर दी, ठीक है। सो fetch एंड ये जो डेटा है वो यहाँ पे अब इसको मिल चुका है। ऑब्वियसली रेस्ट में मुझे डेटा मिल रहा होगा तो बट उसको मुझे और बेटर दिखाने के लिए जिसको हम रीड भी कर सके, सो हमें इसको जेसन में पहले कन्वर्ट करना पड़ेगा। This is it. अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड आप लोगों को अगर मैं डेटा दिखाता हूँ, ठीक है, यहाँ पे चल के, तो आप देखना गाइस आप लोगों को यहाँ पे डेटा दिखेगा। एंड बूम गाइस सी हमें इस तरीके से डेटा दिख रहा है, देखिए। So we have this address जो कि एक ऑब्जेक्ट के फॉर्म में है, and then we have this company जो कि अगेन एक ऑब्जेक्ट के फॉर्म में है। Else we have email ID, name, phone and then user name. मैंने जानबूझ के address and then company object के फॉर्म में है बताया because क्योंकि मुझे एक समय के लिए थोड़ा सा मुझे एक एरर आ गया था, मैं आपको बताता हूँ क्या है तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। चलो इतना मेरा काम हो गया। हमारा पहला स्टेप तो हो गया कि हमने डेटा को गेट कर ली बहुत ज़्यादा ईजिली एंड हम यूज इफेक्ट की मदद से एवरी टाइम फर्स्ट टाइम हम पेज को रिफ्रेश करेंगे वो हमारा ये जो फंक्शन है उसको कॉल कर देगा। अब हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये है कि डेटा मुझे डायनेमिकली दिखाना था। अब मैं एज it is तो नहीं दिखा सकता, we need some state management, तो उसके लिए अब हम यूज इफेक्ट यूज़ करेंगे, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, so let's go with one state variable, so const मैं यहाँ पे लिख देता हूँ users comma set and then users, ठीक है। कैमल केस में चलते बेसिकली कैपिटलाइज भी कह सकते हो या कैमल केस वर्जन। एंड ध्यान से देखना गाइस, the moment मैं यूज स्टेट लिखूंगा बूम गाइस अगेन ये ऑटोमेटिक इंपोर्ट हो गया है ना, कितना ज़्यादा ऑसम। मैं यहाँ पे चल के उसको as an empty array initialize कर देता हूँ, ठीक है। सो now users का जो इनिशियल स्टेट होगा वो एक एम्प्टी एरे होगा ऑब्वियसली यहाँ पे, ठीक है। अब एक कंडीशन आप लगाओ कि सॉरी यहाँ पे क्या करना है, मेरा ये जो डेटा है अगर इसकी जो लेंथ है if it is greater than zero then मैं क्या करूँगा, मेरा ये जो सेट यूज़र है उसमें मैं ये जो डेटा है उसको मैं कर दूंगा पास। सो इसका मतलब ये हुआ कि अगर डेटा हमें एक भी मिल रहा है तो मेरा ये जो यूजर्स है उसका स्टेट में चेंज कर दूंगा and that will become my data का, आई I mean mean, इसमें मेरे को जो भी डेटा मिल रहा है वो वाला, ठीक है। एंड ऑब्वियसली हमने देखा था कि मुझे इसमें एरे मिल रहा है, सो नाउ मेरा ये जो यूजर्स है वो भी एक एरे बन गया है। सो अब हमारे लिए कितना ज़्यादा ईजी हो गया कि अब मैं इसको मैप मेथड की मदद से डेटा दिखा सकता हूँ यहाँ पे, ठीक है। सो अब ये जो पार्ट इसको मैं हटाता हूँ। ऑब्वियसली अब हमें यहाँ पे गाइस टेबल की नीड है जो कि हमने सिंपल एचटीएमएल में सीखा है। And if you don't know कि टेबल uh, क्या है ये टैग बेसिकली, आप प्लीज़ टॉप पे वीडियो देख सकते हो, जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। So let's go with और टेबल इस तरीके से, ठीक है। एंड then table के अंदर guys we have a table का हेड इस तरीके से, alright perfect. And then inside the table head मुझे कितने रोज चाहिए आप देख सकते हो गाइस, मुझे फिलहाल मुझे चाहिए चार रोज, ठीक है। So T H into four and then tap कर दूंगा, बूम गाइस सी कितनी ईजिली ये मेरा काम हो गया है। जिसमें सबसे पहले we have I D, then we have a name, And then we have this email वाला फील्ड एंड लास्ट में we have our guys address, ठीक है। So we have this address, this is it. इतना मेरा काम हो गया। Control alt and then L तो ऑटोमेटिकली सेट कर देता है, मेरा ये काम हो गया। तो अब ये जो टेबल है, टेबल हेड के नीचे हमें चलना है and let's go with table body. Perfect, इस तरीके से मेरा टेबल बॉडी हो चुका है, ठीक। इसके नीचे मैं चलूँगा। अब यहाँ पे गाइस मैं क्या करूँगा, मैं एक न्यू component क्रिएट करूँगा, ठीक है। एंड उस component में गाइस मैं क्या कर रहा हूँ, मेरा ये जो डेटा है यूज़र्स उसको मैं पास कर दे रहा हूँ। एंड या this is it. So basically ये component होगा जिसमें मैंने ये यूज़र का डेटा पास कर दिया, ठीक है, ताकि थोड़ा क्लीन दिखे और कुछ नहीं। कंट्रोल एस सेव, आप देख सकते हो कितना ज़्यादा सिंपल हो चुका है। सो गाइस आप देख सकते हो कि अब हमें क्या करना है, वापस मैं यहाँ पे चलता हूँ। आप देख लीजिए ये जो सोर्स फोल्डर है, राइट क्लिक, आपको न्यू एंड then एक डायरेक्टरी क्रिएट करनी होगी। आप उसको नाम दे दीजिए इस तरीके से सिंपल कंपोनेंट्स, ठीक है। एंड यहाँ पे राइट क्लिक कीजिए एंड आप एक न्यू फाइल क्रिएट कीजिए। ऑटोमेटिक आपके पास ऑप्शन आता है जेट, आ, ये WebStorm में आप देख सकते हो। एंड मैं यहाँ पे लिख देता हूँ guys simple we have this user user data dot J S X. इस तरीके से गाइस हमने इसको यहाँ पे लिख दिया है सिंपल, ठीक है। एंड मेक श्योर कि यूज़र डेटा, यूज़र डेटा, जी हाँ गाइस, तो अब बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। Const we have a user data, ठीक है, ये एक फंक्शन है, this is it. And obviously मुझे इसको एक्सपोर्ट करना पड़ेगा, so let's go with export and default वाले केस पे ही हम चलते हैं, ठीक है। तो ये मुझे ऑटोमेटिक आ जाएगा यहाँ पे सजेशन भी परफेक्ट। तो अब मैं यहाँ पे चलूँगा एंड देखो गाइस वहाँ पे हम डेटा पास कर रहे हैं, तो मैं डायरेक्टली डिस्ट्रक्चर करके यूजर्स को मैं गेट करूँगा यहाँ पे। Then will go with return वाला पार्ट, ठीक है। एंड या दिस इज इट. अब बहुत ही ज़्यादा सिंपल है कि मैं यहाँ पे वो जो लूप है वो चलाऊंगा, आई मीन मैप मेथड में अब यहाँ पे मैं यूज़ करने वाला हूँ। So guys simple users dot we have this map as not main map method, इसके अंदर we have this call back function, ठीक है। यहाँ पे गाइस आपको मालूम है आपका करंट एलिमेंट, देन आपका करंट जो भी है, मैं करंट यूजर लिख देता हूँ, बाकी आपको कुछ लिखने की नीड नहीं है। यहाँ पे मैं ऑन द स्पॉट इसको डिस्ट्रक्चर कर रहा हूँ। We have this I D, then we have a name and then we have a email from current user, ठीक है। एंड अभी मैं आपको फिलहाल ये सिर्फ इतना ही करके मैं दिखाऊंगा, अभी एड्रेस वाला बात में देखते हैं, ठीक है। वंस जब ये हो जाता है then again we need to go with the return वाला पार्ट, ठीक है, क्योंकि अब मुझे ये जो डेटा है उसको रिटर्न कराना है। And that is nothing but we have, देखो गाइस इस पर टाइप करूंगा, बूम, ऑटोमेटिक टीडी के साथ मुझे डेटा आ रहा है। एंड यहाँ पे सबसे पहले वी हैव आवर आईडी, ठीक है। Then again we have this T D, we have our name, क्योंकि मैंने वहाँ पे ऑलरेडी डिस्ट्रक्चर तो कर ही लिया है। T D, we have our email, ठीक है। मैं अब सिर्फ इतना लिखूंगा एंड ऑब्वियसली इसको मैंने एक्सपोर्ट कर लिया है। एंड यहाँ पे अगर आप देखोगे तो अभी तक मैंने इसको इंपोर्ट नहीं किया है, ठीक है। अगर ये जो पार्ट है, ठीक है, आप देख सकते हो मुझे ऑटोमेटिक सजेशन आ रहा है, इस पर क्लिक करूंगा एंड बूम गाइस सी ये ऑटोमेटिक हो गया, ठीक है, अपने आप ही हो गया। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड गाइस आपको मैं क्या दिखाऊँ, ये देखिए डेटा मुझे मिल गया, कितनी ईजिली मेरा React का टेबल बन के रेडी हो गया। But there is a problem, बता रहा है कि यूनिक की प्रॉप्स हमें पास करना पड़ता है। जी हाँ गाइस, मैंने जानबूझ के वो नहीं किया था ताकि आप आपको दिखाऊं। यहाँ पे we need to pass key and यहाँ पे आप जो ये आईडी है उसको पास कर दो, तो वो जो वार्निंग था वो अब देखना वो चला जाएगा, ठीक है। अब सिर्फ एक चीज़ रह गई है, बता रहा है this part T H can not appear as a child of T H. Basically table head के अंदर हम टी एच नहीं लिख सकते, कुछ वो हमें इस तरीके का ज्ञान दे रहा है। लेकिन as a child table head, oh my god, I I think guys आप देख सकते हो यहाँ पे परफेक्टली है, बट ऑलवेज रिमेंबर कि आपके टेबल में पहले रो आएगा and then inside this, I mean inside the row आपको अपना हेडिंग को डिफाइन करना है, बेसिकली कॉलम क्रिएट करना है। तो हमें यहाँ पे रो लगेगा, ठीक है, टी आर लिखना जरूरी है, ठीक है, टेबल का रो। अब control alt and then L, perfectly मेरा ये काम हो गया। तो I think अब वो नहीं आना चाहिए। जी हाँ guys, now there is no more error. अब सिर्फ बचा है तो हमारा स्टाइलिंग वाला पार्ट। मैं आपको बताना चाहूँगा, मैंने ऑलरेडी जो स्टाइलिंग वाला पार्ट इसको कॉपी करके रखा हुआ है। सो मैं कर लेता हूँ कॉपी, मैं यहाँ पे चलता हूँ, we have our index dot C S X, इसको मैं पेस्ट कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो सारा जो मेरा सी एस एस का कोड है, जानबूझ के मैं इस तरीके से स्क्रॉल करो ताकि आप इसको पॉज करो एंड आप एक बार देख सकते हो, जबकि इसमें कुछ है ही नहीं। बहुत ही ज़्यादा border minimum with padding and then line height and font size, बस हम इसी के साथ खेल रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, और बाकी कुछ नहीं है guys, there is nothing extra, कुछ भी ऐसा हाईफाई नहीं है यहाँ पे। सो बूम गाइस, ये देखिए अब मैं इसको हटा रहा हूँ, ये देखिए मेरा काम हो गया, ठीक है। कितने ऑसम तरीके से मुझे मेरा डेटा मिल चुका है, खाली एड्रेस नहीं है। एंड मैंने जानबूझ के आपको एड्रेस वाला जो पार्ट है नहीं दिखाया था, ठीक है, एंड उसके पीछे का मैं आपको रीज़न बताता हूँ। देखिए यहाँ पे अगर मैं चलता हूँ यूज़र डेटा में, ठीक है, we have a address right. So अगर मैं एड्रेस लिखता हूँ, कंट्रोल एस सेव करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ, अब एक बार रिफ्रेश करूँगा गाइस, देखो मुझे कुछ डेटा नहीं आ रहा है। लेकिन अगर आप ध्यान से देखोगे कि ये जो एड्रेस है वो एक्चुअली इसलिए नहीं आ रहा क्योंकि एड्रेस मैंने लिखा भी तो नहीं है। लेकिन अब अगर मैं एड्रेस लिख दूंगा तो आप देखो मुझे इतना लंबा चौड़ा एरर आने वाला है। एंड एरर में पता क्या बता रहा है, एरर बता रहा है ये देखिए, object are not valid as a React child, found object with keys straight I mean street, suit, city, zip code, geo, and if you mean to render a collection of children use an array instead. तो आप समझे क्या हो रहा है। अब ये देख के तो हमें इतना आइडिया नहीं आ रहा, लेकिन कहीं ना कहीं ये स्ट्रीट, सिटी, जिप कोड बता रहा है, ठीक है। इसलिए मैंने कहा था स्टार्टिंग में गाइस, थोड़ी देर के लिए मैं भी हैरान हो गया था कि ये वार्निंग क्यों आ रहा है एंड ये मुझे डेटा क्यों नहीं दिख रहा, क्योंकि सब सही है। बट बाद में आई रियलाइज्ड कि जब हम API पे देखते तो हमारा on the spot you know error हमें मिल जाता है। वार्निंग क्यों था, because ये जो एड्रेस है वो एक ऑब्जेक्ट है।
आई मीन ऑब्जेक्ट के अंदर एक और ऑब्जेक्ट है एक प्रकार से, एड्रेस का भी अपना खुद का एक ऑब्जेक्ट है। सो स्ट्रीट सूट, तो आप देख रहे हो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं एड्रेस को एक्सेस करने की कोशिश कर रहा हूँ जबकि वो एक ऑब्जेक्ट है, डेट्स वाई वो डेटा नहीं दिखा रहा है। तो वो बोल रहा है भाई स्ट्रीट है ये है तो आपको क्या चाहिए। तो अगर आप एड्रेस डॉट सिटी कर दोगे, सिर्फ आप अगर आप इतना भी लिखते हो एंड देखिएगा इस आपका वो वार्निंग जो वो चला जाता है, ठीक है, एंड इस तरीके से आपको मिल जाता है। तो अब हम क्या करेंगे, इसलिए मैंने आपको स्टार्टिंग में जानबूझ के वो नहीं दिखा, आई होप आपको पता चल गया होगा। So we have this street, we have our city, we have our zip code, ठीक है। इतना भी आ, एक सेकेंड, हाँ इतना अगर आप लिख दोगे equal to current user dot address and yeah guys this is it, इतना भी आप कर देते हो तो अब आपको ये करने की नीड नहीं है। तो गाइस अब आप यहाँ पे सिंपल इस तरीके से आपका ये जो स्ट्रीट है, ठीक है, then we have a city and I believe हमें यहाँ पे कॉमा लगेगा, ठीक है। आप कंट्रोल प्रेस कर सकते हो इस तरीके से दूर जाने के लिए। देन अगेन गाइस मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, कर्ली ब्रेसेस के अंदर एक स्पेस एंड देन कॉमा दूंगा and then guys we have our zip code, यहाँ पे मैं चलता हूँ। So we have our zip, I think guys it's a zip code, sorry, ठीक है, it's a zip code. So copy करता हूँ एंड देन पेस्ट, यहाँ से एड्रेस को मैं हटा दूंगा। या गाइस अब मैं अगर यहाँ पे लेके चलूँ, बूम, ये देखिए हमें हमारा कितना ऑसम टेबल मिल चुका है एंड हंड्रेड परसेंट में आपको कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। So this is it guys, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। होप आपको वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आएगा, क्योंकि फाइनली API का डेटा मैंने आपको दिखा कि कैसे अब आप यू नो टेबुलर फॉर्मेट में दिखा सकते हो। एंड I know आपके मन में भी था होगा यार React में हम इस तरीके से डेटा को टेबुलर फॉर्मेट में कैसे दिखाएं। एल्स गाइस अगर आप एल आई या एंकर टैग के साथ चलते आपको बहुत डिजाइनिंग करना पड़ता, बट यहाँ पे कितनी ईजिली हमारा ये काम हो गया। आज इस वीडियो के लिए इतना ही। इसका Source code बिल्कुल फ्री में मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में लिंक प्रोवाइड करा दूंगा, जरूर चेकआउट कीजिएगा। बट आई हाईली रिकमेंड पहले आप इसको खुद से ट्राई कीजिए मेरे वीडियो को देख के। एंड React का अगर आपको आइडिया नहीं है तो गाइस React के ऊपर कंप्लीट एक वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, जरूर चेकआउट कीजिएगा। And map and all method का आइडिया नहीं तो जावास्क्रिप्ट इन सिक्सटीन आवर्स है। सीएसएस अगर आपको आइडिया नहीं है तो गाइस आप देख सकते हो complete H T M L and C S S या सी एस एस का भी वीडियो सब कुछ ऑलरेडी रेडी है, आप जरूर चेकआउट कीजिएगा। सो गाइस बताना चाहूँगा वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर कीजिए ताकि उनकी भी हेल्प हो जाए। एंड बताना चाहूँगा अब हमारा नेक्स्ट टारगेट है six lakh subscriber. So guys please subscribe कर दीजिएगा। मिलता हूँ मैं आपको कल के वीडियो में। Till then guys thank you so much, take care.